Hello everyone, welcome to our YouTube channel Akanksha GS Hub. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास सिक्स की एनसीईआरटी का पहला चैप्टर। पहला चैप्टर जो है क्या, कब और कहाँ और कैसे, ये सीटेट के लिए हम लोग देख रहे हैं क्योंकि सीटेट में क्वेश्चन एनसीईआरटी से आते हैं और लाइन टू लाइन पूछ लेते हैं क्वेश्चन। फैक्ट से ज़्यादा इसमें लाइन टू लाइन पूछते हैं और एनसीईआरटी से ही अगर आप एनसीईआरटी प्रॉपर पढ़ेंगे तभी जाके पेपर निकलेगा। मैं जियोग्राफी का करा रही हूँ, अभी आज से हिस्ट्री स्टार्ट कर रही हूँ। बाकी मैं पॉलिटी भी कराऊंगी, क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ का हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी पूरा करा दूंगी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मैं कराऊंगी और सारे इस पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। अगर वीडियोस पसंद आएगी तो चैनल को शेयर सब्सक्राइब करिएगा। तो शुरू करते हैं। पहला जो चैप्टर है क्या, कब और कहाँ और कैसे। रा, राशिदा का सवाल। राशिदा बैठी अखबार पढ़ रही थी, अचानक उसकी निगाह एक सुर, सुर्खी पर पड़ी सौ साल पहले। मतलब राशिदा जो थी कोई लड़की है, वो अखबार पढ़ रही थी, अचानक उसकी निगाह किसी चीज़ पे पड़ी जो सौ साल पहले की थी। वो सोचने लगी कि यह कैसे कोई जान सकता है कितने वर्षों पहले क्या हुआ था। वो सोचने लगी कैसे लोग जानने लगे थे कितने मतलब साल पहले क्या हुआ था, क्योंकि कोई और लोग तो मिलते नहीं हैं। तो हम देखते हैं कैसे पता लगा। यह जानने के लिए कल क्या हुआ था तुम रेडियो सुन सकते हो। देखो हम लोग जैसे कल क्या हुआ था, कहाँ पे लड़ाई हुई या फिर कल क्या हुआ, कहाँ पे मैच कैसे जीते कल, अगर हम नहीं जानते तो उसको हम रेडियो पे सुन लेते हैं या फिर टेलीविज़न पे देख सकते हैं या फिर अखबार पे पढ़ सकते हो। साथ ही यही जानने के लिए पिछले साल क्या हुआ था तुम ऐसे व्यक्ति से बात करते हो जिसे इस समय की स्मृति हो। अब पिछले साल का जैसे हमें कुछ चीज़ याद ना होगा, कहीं पे गए होंगे, कुछ हुआ होगा, तो हम अपने घर पे अपने पेरेंट्स से पूछ लेते हैं क्या हुआ है। लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था, क्या हुआ था ये हम कैसे जानेंगे, बहुत पहले क्या हुआ था इसको हम कैसे जानेंगे। तो आओ हम लोग देखते हैं अतीत के बारे में हम कैसे जान सकते हैं। अतीत के बारे में हम बहुत कुछ जाना जाना जा सकता है। अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है, जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे, मतलब वो लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह का घर था उनका, जैसे हम कपड़े पहनते वही पहनते थे या फिर क्या जो हम कप, मतलब खाते हैं वैसे, या फिर घर उनका वैसा ही है। हम आखेटकों मतलब आखेटकों जिसको हम शिकारी बोलते हैं, पशुपालकों, कृषकों, शासकों, व्यापारियों, पुरोहितों, शिल्पकारों, कलाकार, संगीतकार या फिर वैज्ञानिक के जीवन के बारे में जानकारियां हासिल कर सकते हैं। यही नहीं, हम यह भी पता कर सकते हैं कि उस समय बच्चे कौन सा खेल खेलते थे। हम ये भी पता कर सकते हैं उस टाइम पे बच्चे कौन सा खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन से गीत गाते थे। लोग कहाँ रहते थे। अब हम लोग पहले हम देख चित्र से देखेंगे, पहले पढ़ लेते फिर चित्र से देखेंगे लोग कहाँ रहते। कई लाख वर्ष पहले लोग इस नदी के तट पर रहते थे। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में कुछ कुछ कुशाल संग्राहक थे। सब लोग जो रहते थे नर्मदा नदी के आसपास रहते थे कई लाख वर्ष पहले। यहाँ पे जो रहने वाले लोग थे वो कुछ इसमें से कुशल संग्राहक थे जो आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे। कुछ लोग मतलब बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट थे और यहाँ के जंगलों से परिचित थे। वो अपने भोजन के लिए जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादों से यही मतलब संग्रह करते थे। वो जंगल के जैसे भोजन के लिए जड़, फल, कंद, मूल बहुत सारी चीज़ें लेके इकट्ठा करके रख लेते थे। वे जान, जानवरों का आखेट भी करते थे। अभी मैंने आपको बताया आखेट का मतलब शिकार, वो लोग शिकार भी करते थे। अब तुम उत्तर पश्चिम से सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगाओ। सुलेमान किरथर पहाड़ी का पता लगाना है तो हम देखते हैं अभी यहाँ पे, पहले इसको पढ़ लेते हैं। इसी क्षेत्र में ऐसा कुछ स्थान है जहाँ लगभग आठ हज़ार वर्ष पहले पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूँ तथा जौ जैसी फ़सलों को मतलब उपजाना शुरू किया था। ये क्वेश्चन पूछता है सब सबसे पहले कब शुरू हुआ था मतलब कृषि करना तो आठ हज़ार वर्ष पहले स्त्री पुरुषों ने शुरू किया था और सबसे पहले जो फ़सल बोई गई थी गेहूँ तथा जौ थी। और ये जो जगह है इसका नाम है मेहरगढ़। वैसे तो मैं आपको अभी दिखा दूँगी, लेकिन इसका नाम जो है ये मेहरगढ़ है। उन्होंने भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं को पालना शुरू कर दिया था। भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं को पालना शुरू कर दिया था। ये लोग गाँव में रहते थे। ये लोग जो थे वो गाँव में रहते थे। उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़िया का पता लगाओ। अभी इसमें हम इस मैप में देखेंगे पूरा। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहाँ कृषि का विकास हुआ था। मतलब ये ऐसे क्षेत्र थे जहाँ पे कृषि का विकास हुआ था, जहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया था, जहाँ पे सबसे पहले चावल उपजाया गया था। वे स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित थे। सबसे पहले जो मतलब चावल जहाँ पे उपजाया गया था वो स्थान जो था विंध्य के उत्तर में स्थित थे। अब हम लोग ये मैप से पता लगाते हैं। ये देखिए ब्रह्मपुत्र नदी हो गई, ये गा, गारो पहाड़ी हो गई, ये गंगा नदी हो गई, ये महानदी हो गई, ये पश्चिमी घाट हो गई, ये तुंगभद्रा नदी, पेनार नदी हो गई, ये पूर्वी घाट, ये कावेरी नदी, ये दक्कन हो गया, कृष्णा नदी, गोदावरी, सतपुड़ा, ताप्ती नदी। इसमें हमें नर्मदा नदी का पता लगाना था ना, तो ये रहा नर्मदा नदी। नर्मदा नदी का जो उद्गम है ये मध्य प्रदेश से हुआ था। ये नर्मदा नदी है। और ये सुलेमान कीर्तन, सुलेमान कीर्थन कि देखो क्वेश्चन में पूछता है पाकिस्तान के किसके बीच स्थित है, तो पाकिस्तान सुलेमान किरथर पहाड़ियों के बीच में स्थित है या फिर सुलेमान और किरथर पहाड़ियाँ पाकिस्तान में स्थित है, ये पूछता है। और अभी हमने क्या पढ़ा है, और ये रहा सिंध नदी, पाकिस्तान से, से ये रहा सिंध नदी, सिंध नदी, सिंध नदी के नाम पे सिंधु सभ्यता का नाम पड़ा हुआ है। तो देखते हैं आगे का अब हम लोग मानचित्र पर सिंधु तथा उसकी सहायक नदियों का पता लगाना था। अभी हमने सिंधु नदी आपको दिखा लिया, दिखा दिया है। सहायक नदियां उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी से मिल जाती हैं। सहायक नदी वो होती हैं जो एक बड़ी नदी से मिल जाती हैं। सहायक नदियाँ वही होती है जैसे एक कोई बड़ी नदी हो गई, उसकी हेल्पिंग रिवर जो छोटी छोटी रिवर्स होती हैं जाके मिल जाती हैं। जैसे गंगा नदी में हो गया, गंगा नदी में बहुत सारी नदियाँ आके मिलती हैं। वही जैसे कि ये हो गई गोमती नदी आके गंगा नदी में मिलती हैं। इस तरह सहायक नदियाँ होती हैं। लगभग सैंतालीस वर्ष सैंतालीस वर्ष सैंतालीस वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। जो लगभग सैंतालीस वर्ष पहले मतलब स्टार्टिंग में कुछ नगर जो है यहीं पे बसे। गंगा और इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग 25 वर्ष पूर्व हुआ।
अगर पूछेगा क्वेश्चन में गंगा और इसकी सहायक नदियों के किनारे मतलब इस टाइम पे कब विकास हुए नगरों का, तो 25 वर्ष पूर्व हुआ था। लेकिन और नदियों जो थी सिंधु नदी, उनके पास सैंतालीस वर्ष पूर्व ही हो गया था नगरों का विकास। गंगा के गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध कहा जाता था। गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र जो था प्राचीन काल में मगध कहा जाता था। वर्तमान में ये बिहार में है। मगध साम्राज्य बहुत ज़्यादा फ़ेमस था, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य थे वहीं पे। इसके शासक बहुत शक्तिशाली थे और उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया था। इसके शासक जो थे बहुत शक्तिशाली थे और उन्होंने एक विशाल राज्य स्थापित किया था। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राजाओं की स्थापना की गई थी, राज्यों की स्थापना की गई थी। लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप महाद्वीप के हिस्से में दूसरे हिस्से तक यात्रा की। लोग मतलब हमेशा एक उपमहाद्वीप से दूसरे हिस्से तक यात्रा की। कभी कभी हिमालय जैसे ऊँचे पर्वत, पहाड़ी, रेगिस्तान, नदियों तथा समुद्रों के कारण यात्रा जोखिम भरी हो जाता था। फिर भी यात्रा उनके लिए असंभव नहीं था। अतः अतः कभी कभी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाते थे। ये क्वेश्चन पूछता था, लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक क्यों जाते, तो कभी कभी लोग काम की तलाश में या फिर प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते। जैसे कहीं बाढ़ आ जाता था या फिर कहीं पे बहुत ज़्यादा सूखा पड़ जाता था या फिर वहाँ का जंगल वंगल सब खत्म हो जाता था, तो लोगों के पास कोई चारा नहीं बचता था, तो एक स्थान से दूसरे स्थान पे वो चले जाते थे। कभी कभी सेन सेनाएँ दूसरे क्षेत्रों पर विजय हासिल करने के लिए जाती थी। कभी कभी जो सेना सेना होती थी दूसरे क्षेत्रों पर विजय हासिल करने के लिए जाती थी। इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाजों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएँ लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते थे। धार्मिक गुरु लोगों को शिक्षा और सलाह देते थे। धार्मिक गुरु जो थे लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए गांव, एक गांव से दूसरे गांव तथा कस्बे से दूसरे कस्बे जाया करते थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों को खोजने की चाह में उस मतलब एकदम खुश होके वहाँ यात्रा करते थे। इन सभी यात्राओं से लोगों एक दूसरे के विचारों को जानने का अवसर भी मिला। एक बार इन महा मा, मानचित्रों को देखना था। पहला जो मानचित्र था उसको हमने देखा था अभी, फिर आप लोग देख लीजिएगा। पहाड़ी और पर्वत और समुद्र इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। जो पहाड़ी हो गई, पर्वत हो गया, समुद्र हो गया, इस महाद्वीप का प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते हैं। हालाँकि लोगों को लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था। जिन्होंने ऐसा ऐसा चाहा वो करे, मतलब कोई भी चीज़ मुश्किल तो था नहीं, लेकिन जो कर पाए हैं वो मतलब चाहते थे वो कर लिए हैं। वे पर्वतों की ऊंचाई को छू वे वे पर्वतों की ऊंचाई छू सके, गहरे समुद्रों को पार कर सके। उपमहाद्वीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं पे बस गए। उपमहाद्वीप के बाहर से भी लोग कुछ आए और यहीं पे बस गए। लोगों ने इस आवागमन गमन ने हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया। इस इस सौ वर्षों से मतलब कई सौ वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने, यहाँ तक कि भोजन बनाने के नए तरीकों के बारे में विचारों को अपनाते रहे। मतलब यहाँ के जो लोग थे बहुत सौ साल पहले से ही कैसे मतलब पत्थर को अच्छे अच्छे पत्थर ढूंढना है, संगीत कैसे रचना है या फिर लिखना है, भोजन कैसे बनाने, इसके नए नए तरीके ढूंढते रहते थे, एक दूसरे से विचार आदान प्रदान करते थे। देश के नाम, अब हम लोग देखते हैं देश के नाम। अपने देश के लिए हम प्राय इंडिका तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है। इंडिया शब्द जो है अपना वो इंडस से निकला, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है, जिसे संस्कृत में हम सिंधु कहते हैं। अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ। लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिंदोस तथा इंदोस कहा और इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। मतलब जो ईरान और यूनान के लोग आए थे, ये लोग सिंधु को क्योंकि ये लोग जो बोलते थे उच्चारण सही से नहीं कर पाते थे, तो ये लोग सिंधु को हिंदोस तथा या फिर इंदोस कहते थे और इस यहाँ पे जो रहने वाले लोग थे इसे इंडिया कहते थे। भारत का नाम भारत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह ने के लिए किया जाता था। मतलब भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों को एक समूह के साथ मतलब किया जाता था। वो जो समूह थे उन्हें यही कहा जाता था कि भरत भरत के नाम से जाना जाता था। इस समूह समूह का उल्लेख संस्कृत के आरंभिक लगभग पैंतीस वर्ष पुरा, पुरानी कृति ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वेद जो है हमारा वेद पहला पहला वेद है, सबसे प्राचीन वेद, उसमें ही मिलता है इस शब्द की के बारे में। बाद में इसका प्रयोग देश के लिए होने लगा, बाद में इसका प्रयोग देश के लिए होने लगा। अतीत के बारे में हम कैसे जानें? अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इनमें से एक तरीका है अतीत में लिखी गई पुस्तक को ढूंढना और पढ़ना। ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण पांडुलिपि कही जाती थी। ये क्वेश्चन पांडुलिपि से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। ये पुस्तकें जो थी हाथ से लिखी जाती थी, इसलिए इसे पांडुलिपि कहा जाता था। अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला मैन्युस्क्रिप्ट शब्द लैटिन के मैन्यू जिसका अर्थ है हाथ से, इससे बना हुआ है। ये पांडुलिपियाँ पांडुलिपियाँ जो हैं प्रायः ताड़पत्रों और हिमालय क्षेत्र में उगने वाले भुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से भोजपत्र पर लिखी जाती थी। ये पांडुलिपि जो थी ये मैन्युस्क्रिप्ट शब्द के लैटिन शब्द मैनु से बना, जिसका अर्थ है हाथ से निकला हुआ, या या इसको ऐसे भी मान सकते हैं क्योंकि पांडुलिपि पे लिखा ही जाता था। पांडुलिपियाँ प्रायः ताड़पत्रों अथवा हिमालय क्षेत्र से उगने वाली भुर्ज नामक पेड़ की छाल से तैयार किया जाता था। ये याद रखिएगा, पांडुलिपियाँ जो है ताड़पत्रों अथवा हिमालय क्षेत्र से उगने वाली भुर्ज नामक पेड़ की छाल से निकाला जाता था, फिर इसे तैयार किया जाता था और फिर इस भोजपत्र पे लिखा जाता था।
इतने वर्षों में इनमें से कई पांडुलिपियों को कीड़े ने खा लिया था। मतलब इतने वर्षों में बहुत सी पांडुलिपियों को जो है कीड़े ने खा, खा लिया था, कुछ नष्ट कर दिए गए थे। बहुत से राजा आए, बहुत से बाहर के लोग आए, आक्रमण किए, बहुत ज़्यादा वो हुआ तो बहुत चीज़ों को नष्ट कर दिया था, कर दिया गया। फिर भी ऐसी पांडुलिपियाँ आज भी उपलब्ध है, फिर भी ऐसी पांडुलिपियाँ कहीं भी बहुत ज़्यादा उपलब्ध हैं। आप लोग जिम मतलब सॉरी म्यूज़ियम वगैरह में जाते होंगे तो म्यूज़ियम वगैरह में देखते होंगे वहाँ मतलब पत्थरों पे लिखा रहता है, जैसे शिलालेख वगैरह पे लिखा रहता है, तो जो नष्ट नहीं हुए वो बचे हुए हैं। प्रायः ये पांडुलिपियाँ मंदिरों और विहारों में प्राप्त होती है। क्वेश्चन पूछ पूछा था, ये पांडुलिपियाँ कहाँ से प्राप्त होती है? मंदिरों और विहारों से प्राप्त होती हैं। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं, व्यवहारों, राजाओं के जीवन, औषधियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विशेषों की चर्चा मिलती है। इन पुस्तकों में जैसे धार्मिक मान्यता हो गया, व्यवहार हो गया, राजाओं की जीवन, औषधियाँ तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। इनके अतिरिक्त हमारे यहाँ महाकाव्य, कविताएँ तथा नाटक भी हैं। इसके अतिरिक्त हमारे यहाँ महाकाव्य, कविताएँ और नाटक भी इनमें से कई संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं। इसमें बहुत से जो हैं वो संस्कृत लैंग्वेज में लिखे हुए हैं, जबकि अन्य प्राकृतिक और तमिल में हैं। प्राकृतिक भाषा का प्रयोग आम लोग करते थे। प्राकृतिक भाषा का जो प्रयोग था वो आम लोग करते थे और संस्कृत का जो था वो ब्राह्मण लोग या फिर आर्य जिसे कहते थे वो करते थे। हम अभिलेखों का भी अध्ययन कर सकते हैं। हम अभिलेख अभिलेख का भी अध्ययन कर सकते हैं। <coughs> सॉरी, जैसे कि हमने आपको बताया कि कहीं म्यूजियम में जाओ तो देखो अभिलेख सारे लिखे रहते हैं, वहाँ पे लिखा लिखा मिलता है, तो ऐसे हम अभिलेखों का भी अध्ययन कर सकते हैं। ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए जाते थे या फिर लिखे जाते थे। उस टाइम पे पत्थर या फिर धातु पे लिखे जाते थे। कभी-कभी शासक अथवा अन्य लोग अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे, मतलब शासक शासक जो होते थे या फिर वो अपने आदेश को, अपनी चीज़ों को लिखवाते थे पत्थर पे और फिर यहाँ लगा देते थे कि हमने ये काम किया। मान लो वो नहीं रहेंगे तो लोग आगे का फ्यूचर में देख सकेंगे, ताकि लोग उन्हें देख सके, पढ़ सके तथा उनका पालन कर सके। और कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख भी मिलते हैं जिनमें राजाओं तथा रानियों सहित अन्य स्त्री पुरुषों ने भी अपने कार्यों के विवरण उत्कीर्ण करवाए हैं। उदाहरण के लिए प्रायः शासक लड़ाइयों में वर्जित विजयों का लेखा जोखा करते थे। इसको हम देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। लगभग 2250 वर्ष पुराना यह अभिलेख वर्तमान अफगानिस्तान के कंधार से प्राप्त हुआ है। यह अफगानिस्तान के कंधार से प्राप्त हुआ है। यह अभिलेख अशोक नामक शासक के आदेश पर लिखा गया था। अशोक के मौर्य वंश का शासक था, उसके मतलब कि आदेशों पर लिखा गया था। इस शासक के विषय में तुम अध्याय आठ में पढ़ोगे, मतलब कि अभी इसको हम चैप्टर एट में पढ़ेंगे अशोक के बारे में। यह अभिलेख जो था ये यूनानी तथा अरामाई अरामाइक नामक दो भिन्न लिपियों में लिखा गया था। अशोक का यह पूछता है अफगानिस्तान का जो लिपि अभिलेख था वो किसमें लिखा गया? यूनानी तथा अरामाइक लिपि में लिखा गया था।
इसके बाद हम लोग देखते इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएँ अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थी। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करने वाला व्यक्ति पुरातत्वविद कहा जाता था। ऐसी वस्तुओं का जो मतलब अध्ययन करता था व्यक्ति, उसे पुरातत्वविद कहा जाता था। पुरातत्वविद पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेष अवशेष चित्रों तथा मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वे औज़ार, हथियार, बर्तनों, आभूषणों तथा सिक्कों की प्राप्ति के लिए छा छानबीन तथा खुदाई भी करते थे। पुरातत्वविद जो थे वो यही करते थे, इसलिए उन्हें पुरातत्वविद कहा जाता था। इनमें से कुछ वस्तुएँ पत्थर, पकी हुई मीट तथा कुछ कुछ मिट्टी तथा कुछ धातु की बनी हो सकती हैं। ऐसे त, ऐसे तत्व कठोर तथा जल्दी नष्ट नहीं होने वाले होते हैं। ऐसे जो तत्व हैं वो जल्दी नष्ट नहीं किए जा सकते हैं। इसको हम लोग देखते हैं। प्राचीन नगर से प्राप्त है ये जो है पात्र, मतलब पात्र मतलब पॉट है या फिर सामान है। इस तरह के पात्रों का प्रयोग सैतालीस वर्ष पूर्व होता था। एक पुराना चांदी का सिक्का है, एक पुराना जो है वो चांदी का सिक्का है और <clears throat> ये जो है ये चांदी का सिक्का है। इस तरह के सिक्कों का प्रयोग लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व होता था। हम हमारे द्वारा आज प्रयोग में जो आने वाले सिक्के इनसे बहुत भिन्न हैं, आपको पता ही है। पुरातत्वविद जानवरों, चिड़ियों तथा मछलियों की हड्डियाँ भी ढूंढते हैं। पुरातत्वविद जो होते हैं मतलब वो जानवर, चिड़िया, मछली तथा हड्डियाँ, उनकी हड्डियाँ भी ढूंढते हैं। इससे उन्हें यह जानने में मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे। इससे जानने में उन्हें मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे। वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। वनस्पतियों के अवशेष जो हैं वो बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे रहते हैं। मतलब जो अन्न होता है, जैसे चावल हो गया, गेहूँ हो गया, उसके दाने जो हैं और लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वो अवशेष के रूप में मिलते हैं या फिर जले अवशेष के रूप में मिलते हैं। पांडुलिपि अभिलेखों तथा पुरातत्व से ज्ञात जानकारी के लिए इतिहासकार प्रायः स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। इतिहासकार उन्हें यह कहते हैं जो अतीत का अध्ययन करते हैं। अतीत का अध्ययन जो करते हैं उन्हें हम इतिहासकार कहते हैं। स्रोत के प्राप्त होते ही अतीत के बारे में पढ़ना बहुत रोचक हो जाता है। जैसे अब कोई चीज़ हमें मिला तो उसके बारे में हम पढ़ना बहुत ज़्यादा रोचक हो जाता है। जैसे अभी हमें कहीं पे ले, जैसे सारनाथ ले गए तो वहाँ पे हमें अशोक का दिखाया और बहुत सारी चीज़ें दिखाई, तो फिर हम या फिर महावीर स्वामी का कोई चीज़ भी दिखाया जहाँ उपदेश दिए थे क्या, ऐसे में बताने से उतना मज़ा नहीं आता कि जब हम उसको देखेंगे तो हमें मतलब दिखा ना सामने से, फिर हम उसके बारे में और पढ़ेंगे, वहाँ पे लिखा हुआ भी ऐसे अभिलेख में पत्थरों में भी लिखा हुआ आप जाके देखेंगे तो हमें और मन करता है देखें भी और पढ़ें भी। इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे धीरे अतीत का पुनर्निर्माण करते जाते हैं। अतः इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं जो जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में कर अतीत के जानने का प्रयास करते हैं। तो ये पुरातत्वविद के बारे में था।
अतीत एक या अनेक। क्या तुमने एक इस पुस्तक के शीर्षक हमारे अतीत पर ध्यान दिया? यहाँ अतीत शब्द का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया गया है। अतीत शब्द का जो प्रयोग है ये बहुवचन के रूप में किया गया है। अतीत एक है या अनेक, मतलब ये, लेकिन ये जो है बहुवचन के रूप में किया गया है, मतलब इसके कई रूप हैं। ऐसा, ऐसा इस तथ्य की ओर ध्यान दिलाने के लिए किया गया है कि अलग-अलग समूह के लोगों की इस अतीत में अलग-अलग मायने थे, मतलब अलग-अलग समूह के लोग थे, अलग-अलग इनकी मायने थी। उदाहरण के लिए पशुपालक तथा अथवा कृषक का जीवन राजाओं तथा रानियों के जीवन से तथा व्यापारियों का जीवन शिल्पकार के जीवन से बहुत भिन्न था। मतलब अभी भी आप देख लो पांचों उंगलियां बराबर नहीं है, तो उस टाइप पे भी जो कृषि करते, पशुपालक करते और जो राजा थे या फिर जो व्यापारी थे, शिल्पकार थे, उनकी लाइफ में बहुत अंतर था, बहुत डिफरेंस था। अभी के लिए मान लो जैसे हमारी पांच ये उंगलियां हो गई तो बराबर नहीं है, उसी टाइप का भी हम एग्जाम्पल लेते हैं। जैसा हम आज भी देखते हैं कि उस समय भी देश के अलग-अलग हिस्सों में लोग अलग-अलग व्यवहार रीति रिवाजों का पालन करते थे। रीति रिवाज जैसे अब हो गया कि हमारे देश में बहुत सारे लोग रहते हैं, कुछ लोग इस्लाम धर्म मानते हैं, कुछ लोग हिंदू धर्म मानते हैं। हम लोग लेकिन हम लोग हिंदू धर्म भी सेलिब्रेट करते हैं और इस्लाम धर्म भी मानते हैं। हम लोग ईद भी मनाते हैं और हम लोग दिवाली होली भी मनाते हैं। इस तरह का रीति रिवाज का पालन करते थे। उदाहरण के लिए आज अंडमान द्वीप के अधिकांश लोग अपना भोजन मछलियाँ पकड़कर, शिकार कर कर तथा फल फूल के संग्रह द्वारा प्राप्त करते हैं। उदाहरण के लिए जो है बहुत अंडमान द्वीप के अधिकांश लोग अपना भोजन मछलियाँ पकड़, शिकार कर तथा फल फूल के संग्रह द्वारा प्राप्त करते हैं। इसके विपरीत शहरों में रहने वाले लोग खाद्य आपूर्ति के लिए अन्य व्यक्तियों पर निर्भर रहते थे। इस तरह के भेद अतीत में भी विद्यमान थे। इसके अतिरिक्त एक अन्य तरह का भेद है। इसके अतिरिक्त भी एक अन्य तरह का भेद है। उस समय का शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा रखते थे। उस समय के जो शासक थे वो अपने विजय का लेखा जोखा करते थे। यही कारण है कि हम उन शासकों तथा उनके द्वारा लड़ी गई लड़ाइयों के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं। जैसे अभी ये लोग शासक जो थे युद्ध लड़े थे उसके बारे में लिखवा दिए थे। जैसे अशोक अपने अभिलेखों में बहुत सारा लिखवाया है, उनके तो बहुत ज़्यादा अभिलेख हैं। एक अफगानिस्तान से प्राप्त हुआ है। ऐसे जो भी थे वो अपना अपना लिखवा देते। जैसे एक जूनागढ़ का बहुत ज़्यादा फेमस है, अभी आप पढ़ेंगे आगे, तो सब अपना लिखवा देते थे। उन शासकों द्वारा लड़ी लड़ी गई जो भी लड़ाई थी या फिर कुछ भी, या फिर लोग क्या खाते थे, कैसे पहनते थे, उनके कल्चर क्या थे, तो वो सब लिखा है तो हमें इससे पता चल जाता है। जबकि शिकारी, मछुआरे, संग्राहक, कृषक अथवा पशुपालक जैसे आम प्राय आदमी अपने कार्यों का लेखा जोखा नहीं करते। अब जैसे नॉर्मल व्यक्ति हो गया, आप समझ लो जैसे हम ही लोग हो गए मिडिल क्लास के व्यक्ति, वो लोग अगर शिकार करते हैं, मछली पकड़ते हैं, हम लोग कुछ भी खाने के लिए करते हैं, उसका हम लेखा जोखा थोड़ी रखते हैं। जो कमाते हैं वो खाते हैं। पुरातत्व की सहायता से हम उनके जीवन को जानने में मदद मिलती है। हालांकि अभी इसके बारे में बहुत कुछ जान जानना शेष है, मतलब पुरातत्व से इसके बारे में जानकारी तो हमें मिलती है, लेकिन अभी इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा शेष है।
अगर कोई तुमसे तिथि के विषय में पूछे तो, तो शा, तुम शायद उस दिन की तारीख, माह, वर्ष जैसे कि 2000 या इसी तरह का कोई वर्ष बताओगे। अब अगर जैसे हम आपसे पूछे अभी आज कौन सा डेट है तो आप डेट बताओगे, सन चल रहा है 2023 तो ये बताओगे। वर्ष की यह गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती। वर्ष की ये गणना जो है ईसाई धर्म के जो मतलब धर्म प्रवर्तक हैं ईसा मसीह के जन्म के तिथि से की जाती है। 2000 वर्ष कहने का तात्पर्य है ईसा मसीह के जन्म के दो दो हज़ार वर्ष बाद, मतलब अगर हम 2000 अभी 2000 चल रहा है तो इसका मतलब ये हुआ ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष बाद। ईसा मसीह के जन्म से पूर्व की सभी तिथियां ईसा पूर्व, जहाँ पे देखो ईसा पूर्व लिखा रहता है, ईसा पूर्व का मतलब हो गया ईसा मसीह के जन्म से पूर्व। इस पुस्तक इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मानते हैं हुए वर्तमान से पूर्व की तिथियों का उल्लेख करेंगे। तो देखते हैं हम इसको भी, इसको आपको देखना है क्योंकि पूछता पूछता है क्वेश्चन में। अंग्रेजी में बीसी, हिंदी में इस अंग्रेजी में बीसी लिखा रहता है और हिंदी में ईसा पूर्व, मतलब बिफोर बिफोर क्राइस्ट या फिर ईसा पूर्व होता है। कभी कभी तुम तिथियों से पहले एडी देखते हो, कभी कभी हम तिथियों से पहले एडी देखते हैं, हिंदी में ई लिखा होता है, यानी एनो डोमिनी नामक दो लैटिन शब्द से बना। इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से है। कभी कभी एडी की जगह सीई लिखा तथा बीसी की जगह बीसीई का प्रयोग होता है। सी अक्षरों का प्रयोग कॉमन एरा तथा बीसी अक्षर का बिफोर कॉमन एरा के लिए होता है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में हम इस कैलेंडर का प्रयोग सामान्य हो गया। भारत में तिथियों के इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्षों से पूर्व आरंभ हो गया था। कभी कभी अंग्रे, अंग्रेजों की बीपी अक्षरों का प्रयोग होता है, इसका तात्पर्य बिफोर प्रेजेंट मतलब वर्तमान से पहले होता है, बीपी का मतलब ये होता है। अन्यत्र देखते हैं, इससे क्वेश्चन आते हैं, अन्यत्र को हम लोग देखते हैं। जैसा कि हमने पहले पढ़ा है, अब पढ़ा अभिलेख कठोर सतहों पर उत्कीर्ण करवाए जाते थे। इनमें से कई अभिलेख कई सौ वर्ष पूर्व लिखे गए थे। सभी अभिलेखों, लिपियों और भाषाओं का प्रयोग होता था। सभी अभिलेखों का अपना लिपि और भा, भाषा का प्रयोग होता है। जैसे भी हम लोग देवनागरी लिपि का प्रयोग करते हैं। समय के साथ साथ अभिलेखों में प्रयुक्त भाषाओं तथा लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है। समय के साथ साथ अभिलेखों और लिपियों में बहुत सारा बदलाव आ चुका है। विद्वान यह कैसे जान पाते कि क्या लिखा है, विद्वान कैसे जानते थे कि क्या लिखा है? इसको जानने के लिए अज्ञात लिपि का अर्थ निकालने के लिए एक प्रक्रिया द्वारा लगाया जाता है। इसका जो पता है हम एक प्रक्रिया के द्वारा लगा सकते हैं। इस प्रकार अज्ञात लिपि को जानने के लिए एक प्रसिद्ध कहानी उत्तरी अफ्रीकी देश से मिस्र से निकलती है। लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व यहाँ राजा रानी रहते थे। मिस्र के उत्तरी तट पर रोसेटा नाम नाम का एक कस्बा है। यहाँ से एक ऐसा उत, उत्कृष्ट पत्थर मिला है जिस पर एक ही लेख तीन भिन्न भिन्न भाषाओं तथा लिपियों में मिले। ये जो लिपि थी यूनानी तथा मिश्र लिपि के दो प्रकार मिले। कुछ विद्वान यूनानी भाषा पढ़ सकते थे। उन्होंने बताया कि राजा तथा रानियों का नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं। इसे कारतूस कहा जाता है। इसे कारतूस कहा जाता है। इसके बाद विद्वानों ने यूनानी तथा मिश्री संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिश्रित अक्षरों को समानार्थक ध्वनियों की पहचान की, मतलब एक जैसे ध्वनियों की पहचान की। जैसा कि तुम देख सकते हो यहाँ, यहाँ एल अक्षर के लिए शेर तथा ए अक्षर के लिए चिड़िया चित्र बने। अभी हम चित्र में देखते हैं। एक बार जब उन्होंने यह जान लिया कि विभिन्न अक्षर जिन किन के लिए प्रयुक्त हुए हैं तो वो आसानी से मतलब देखो अब जैसे हम ही लोग लॉजिक लगा लेते हैं। कोई चीज़ जैसे ये हो गया, इसको मान लो हम मान लिए बी होता है और ये हो गया ए, तो हम अगर हम ऐसा लिखा हुआ मिलेंगे जब हम इससे अनुमान लगा लेंगे कि ये बी है ए है, तो जैसे गोला मिलेगा तो हम समझ जाएंगे ये बी होगा ये एल होगा। तो ऐसे धीरे धीरे हम सब पता लगा ले सकते हैं। ये देखो चित्र के वहाँ ये एल के से शेर हो गया है, और ऐसे देखिए ये सारे ये भी एल के शेर, इस लिपि में भी एल का मतलब शेर हुआ, इस लिपि में भी एल का मतलब शेर हुआ, ए का मतलब चिड़िया हो गया है, तो इस लिपि ए का मतलब चिड़िया इस लिपि का भी हो गया है। तो इस तरह से होगा, इस तरह से पता लगाते थे। तो इस ये चैप्टर समाप्त हो गया। अब अगला चैप्टर हम देखेंगे। तो अगले चैप्टर के लिए आप वीडियो को मतलब चैनल को शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.